दोस्तों काफी लोग बॉडी बनाने के चक्कर में लाखो रुपे खर्च कर देते हैं और हैरानी की बात तो यह है कि इतने रुपे खर्च करने के बाद भी उनकी बॉडी नहीं बन पाती है लेकिन दूसरी तरफ ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हैं जो लोग रूखी सूखी खाकर भी बहुत अच्छी बॉडी बना लेते हैं अब ऐसा क्यूं होता है और कैसे आप बहुत कम रुपे खर्च करके भी अच्छी बॉडी बना सकते हैं उसके लिए आपको आज के इस वीडियो से कुछ सीखना पड़ेगा तो चले दोस्तों आज फिर से एक नई जानकार हासिल कर लेते हैं दोस्तों अगर आप जिम जाते हैं तो आपने बहुत सारे लड़कों के पास में सप्लिमेंट से भरा हुआ बैक जरूर देख्या होगा जिनने देखकर ऐसा लगता है कि वो कसरत करने नहीं बलकि किसी जंग की तैयारी करने आये हूं तो यहां पर हमारे क मुकाबला नहीं कर सकता क्यूंकि दोस्तों अगर सिर्फ सप्लिमेंट खाने से बोडी बनने लगती तो आज हर घर के अंदर एक बोडी विल्डर होता दोस्तों सप्लिमेंट खरीदने के लिए काफी लड़के लोग अपने घरवालों से जिद करते हैं और लड़ाय जगड और आप बोडी भी नहीं बना पाएंगे यहाँ पर मैं आपको एक बहुती काम की बात बता देता हूं कि बोडी मेनत लगन अच्छी डाइट और डिसिप्लेन टाइट रखने से बनती है यहाँ पर एक और ज़रूरी बात मैं आपको बता देता हूं कि बोडी बनाने में हमेशा टाइट रहता है तो यहाँ पर मैं आपको तीन ऐसी चीजें बता देता हूं जिसमें आपको किसी भी महेंगे प्रोटीन पाउडर से भी ज्यादा प्रोटीन मिलेगा और दोस्तों खुसी की बात तो यह है कि यह तीनों चीजें आपको सिर्फ 20 रुपे की पड़ें आपको रासन की दुकान पर जाना है इने लेकर आना है और रात को अच्छी तरह से दोकर इन तीनों चीजों को भिगो कर रखना है और सुबह कसरत करने के बाद में इन तीनों चीजों को अच्छी तरह से चबा चबा कर खा लेना है आपके सरीर में कभी भी प्रोटीन की कम नहीं होगी अगर आप नियम से इन तीनों चीजों को रोज खाएंगे तो दोस्तों सबसे पहले आपको 50 ग्राम मूंग दाल साबुत लेनी है जो कि आपको सिर्फ 5 रुपे की पड़ेगी और इसमें आपको प्रोटीन मिलेगा पूरे 12 ग्राम दूसरी चीज जो आपको लेना है वो है 50 ग्राम काला चना ये भी आपको 4-5 रुपे का पड़ेगा और इसमें आपको प्रोटीन मिलेगा 9 ग्राम और तीसरी चीज आपको लेनी है 100 ग्राम मूंग फली ये भी आपको 10-11 रुपे की पड़ेगी और दोस्तों इसमें प्रोटीन मिलेगा आपको पूरे 26 ग् अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा इसाब किताब भी देख लेते हैं तो समझ लो 12 ग्राम प्रोटीन आपको 50 ग्राम मूंग दाल से मिला 9 ग्राम प्रोटीन आपको 50 ग्राम काले चने से मिला और दोस्तों 26 ग्राम प्रोटीन आपको 100 ग्राम मूंग फली से मिला तो यहां पर total protein हो गया 47 ग्राम वो भी सिर्फ 20 रुपे में तो मेरे भाई protein की कमी कहाँ से होई देखो दोस्तों यहां पर मैं आपको एक और काम की बात बताता हूँ कि ये जो protein की कमी है न वो हमारे खाने पेने में नहीं है बलकि हमारे दिमाग और बुद्धी में है अगर आप कसरत करने के बाद में इस डाइट को लेते हैं तो आपके सरीर में कभी भी प्रोटीन की कमी नहीं होगी बलकि और जो भी बहुत सारे पोसक तत्व हैं जैसे कि हेल्दी फैट, फाइवर, आइरन, हेल्दी कार्बो आइड प्रोटीन लेते थे तो दोस्तों ये देशी चीजें हैं इनके अंदर जान है पुराने लोग बोडी बनाने के लिए इनी चीजों का सेवन करते थे और आज भी जो लड़के गाउं साइड में पहलवानी करते हैं वो भी इन चीजों का इस्तेमाल आज भी करते हैं तो आप भी इन चीजों का सेवन करके अपने मेनत के पैसों को बचा सकते हैं और साथ में एक ताकत वर और अच्छे शरीर का निर्मान भी कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह के यूजफुल कंटेंट देखने के लि जाएगा